हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रिशियन थ्योरी के परीक्षा में आने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, चालू लाइन में विद्युत धारा को नापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? Option A neon tester, option B tong tester, option C ammeter या ऑप्शन डी वोल्ट मीटर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा टोंग टेस्टर। टोंग टेस्टर द्वारा चालू लाइन में धारा नापी जाती है। हमको नोट भी ध्यान रखना है, ट्रांसफार्मर नमी सोखने के लिए सिलिका जेल प्रयोग की जाती है। अगला क्वेश्चन है, पावर ट्रांसफार्मर में कौन सी रिले प्रयोग की जाती है? आपके ऑप्शन है थर्मल रिले, ऑप्शन बी चुंबकीय रिले, ऑप्शन सी बकहोल्स रिले या option D over current relay. तो इसका सही आंसर हो जाएगा बकहोल्स रिले। ट्रांसफार्मर में बकहोल्स रिले प्रयोग की जाती है। नोट में हमको ध्यान रखना है, ऑटो ट्रांसफार्मर जो है स्वयं प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, दुर्घटना के बाद गोल्डन ओवर माना जाता है। आपके ऑप्शन है एक घंटा, ऑप्शन बी तीस मिनट, ऑप्शन सी दो घंटा या ऑप्शन डी दस मिनट। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तीस मिनट। गोल्डन ओवर जो है वो तीस मिनट का माना जाता है। नोट में हमें ध्यान रखना है प्रतिरोध का मात्रक जो है ओम होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, तार की मोटाई नापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? आपके ऑप्शन है एस डब्ल्यू बी से, ऑप्शन बी एस डब्ल्यू जी से, ऑप्शन सी पोटेंशियोमीटर से या ऑप्शन डी वोल्ट मीटर से। इसका सही उत्तर हो जाएगा एस डब्ल्यू जी से, जिसको हम स्टैंडर्ड वायर गेज भी कहते हैं। नोट में हमें ध्यान रखना है माइक्रोमीटर द्वारा भी तार व चद्दर की मोटाई नापी जाती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, फॉर्म फैक्टर जिसको रूप गणक भी कहते हैं का मान कितना होता है? आपके ऑप्शन है चार पॉइंट चौवालीस, ऑप्शन बी एक पॉइंट ग्यारह, ऑप्शन सी एक पॉइंट चौदह, ऑप्शन डी एक पॉइंट बत्तीस। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एक पॉइंट ग्यारह। फॉर्म फैक्टर का मान एक पॉइंट ग्यारह होता है। नोट में हमें ध्यान रखना है कि शिखर गुणक का मान जो होता है वो एक पॉइंट चार एक चार होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, डीसी मोटर का आर्मेचर प्रतिरोध कितना होता है? ऑप्शन ए है एक ओम तक, ऑप्शन बी पाँच ओम तक, ऑप्शन सी है दस ओम तक, ऑप्शन डी है पचास ओम तक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक ओम तक। डीसी आर्मेचर का प्रतिरोध एक ओम तक होता है। नोट, नोट में हमें ध्यान रखना है कि आर्मेचर जो होता है वो लेमिनेटेड सिलिकॉन स्टील से बना होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, कौन सी मोटर स्थिर फ्लक्स मोटर के नाम से जानी जाती है? ऑप्शन ए है श्रेणी motor, option B shunt motor, option C compound motor या option D cumulative compound motor. तो इसका सही आंसर हो जाएगा शंट मोटर। शंट मोटर जो है वो स्थिर फ्लक्स मोटर के नाम से जानी जाती है। नोट में हमें ध्यान रखना है कि शंट मोटर जो है उसकी गति लोड पर स्थिर रहती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, हीटर में प्रयुक्त हीटिंग एलिमेंट किससे बना होता है, यानी किस धातु से बना होता है? ऑप्शन ए है यूरेका, ऑप्शन बी है नाइक्रोम, ऑप्शन सी है टंगस्टन, ऑप्शन डी है जिंक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नाइक्रोम। हीटिंग एलिमेंट जो है वो नाइक्रोम से बनाए जाते हैं। नोट में हमको ध्यान रखना है, रियोस्टेट का जो तार होता है वो मैग्नीन से बना होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, बल्ब का फिलामेंट किस धातु का बना होता है? तो ऑप्शन ए है नाइक्रोम से, ऑप्शन बी है यूरेका से, ऑप्शन सी है टंगस्टन से, ऑप्शन डी है सीसा से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा टंगस्टन से। बल्ब का फिलामेंट जो है वो टंगस्टन धातु से बनाया जाता है। नोट में हमें ध्यान रखना है कि बल्ब में आर्गन या नाइट्रोजन गैस भरी जाती है, या इन दोनों का मिश्रण भी हम इस बल्ब में भर सकते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, एक सौ वाट का बल्ब 250 वोल्ट की सप्लाई से जुड़ा है तो बल्ब का प्रतिरोध कितना होगा? ऑप्शन ए है 25 ओम, ऑप्शन बी है 625 ओम, ऑप्शन सी है 250 ओम, या ऑप्शन डी है आपका 200 ओम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 225 ओम। इसे हम पावर के फॉर्मूले P बराबर R V square upon R से भी समझ सकते हैं, जो हमने इसमें सॉल्व करके दिखाया है। प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है और यह विद्युत धारा का विरोध करता है।